आज की वीडियो का टॉपिक है communication स्किल। आज की इस वीडियो में हमने डिस्कस करना है communication स्किल का अपना next topic listening and speaking skills के तमाम आउटलाइन कंप्लीट हो चुकी थी। आज हमने स्टार्ट करना है रीडिंग कंप्रीहेंशन स्किल्स, जिसके अंदर हमने पहला point to find specific information quickly in text. जब आप रीडिंग कर रहे होते हैं, book, paragraph, essay, fiction, non fiction, किसी भी किस्म की रीडिंग अगर आप कर रहे हैं, इवन के पोइम की रीडिंग भी आप कर रहे हैं, न्यूज़पेपर की कर रहे हैं, तो उसके अंदर आप स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन कैसे फाइंड कर सकते हैं, उसके कौन से स्किल पर। आज के अपने इस टॉपिक की तरफ जाने से पहले मैं यूट्यूब पे आपको अपना चैनल दिखाना चाहती हूँ। B S English literature notes का यूट्यूब पे मेरा चैनल है, जिसके ऊपर मैंने इसी टॉपिक से रिलेटेड और भी वीडियोस अपलोड की हुई हैं communication स्किल की। अगर आप चाहें तो बाकी जो पॉइंट्स हैं उनकी वीडियोस भी देख सकते हैं। अब चलते हैं अपने आज के टॉपिक की तरफ, जिसमें हमने रीडिंग टेक्निक्स को डिस्कस करना है। रीडिंग का मतलब सबको पता है कि किताब से देख के पढ़ने को रीडिंग कहते हैं, और टेक्निक से मुराद ये है कि कुछ ऐसी स्मॉल टेक्निक्स होती हैं जिनको अगर आप अप्लाई करें तो आप रीडिंग जल्दी कर सकते हैं या फिर डिटेल कर सकते हैं। रीडिंग दो तरह की होती है, फास्ट रीडिंग होती है और स्लो रीडिंग होती है। अगर आपने फास्ट रीडिंग करनी हो, ऐसा काम जैसे कि न्यूज़पेपर पढ़ना है, उसमें आपने कोई चीज़ जल्दी से ढूंढनी है और उसको आपने जल्दी जल्दी करना है, तो क्योंकि न्यूज़पेपर तो चार, आठ, सोलह सफ़ात पर मुहीत होता है, तो अगर न्यूज़पेपर आप पढ़ रहे हैं तो आपने सारा लफ्ज़ ब लफ्ज़ याद तो नहीं करना, तो उसके अंदर आप skimming and scanning की टेक्निक अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप स्लो रीडिंग कर रहे हैं, जैसे कि आपकी नोटबुक है या फिर वो आपकी क्लास बुक भी हो सकती है, आपकी नोटबुक अपने टेस्ट के लिए अपने आप स्लो रीडिंग करते हैं। स्लो रीडिंग के अंदर एनालिटिक अप्रोच होती है, क्रिटिकल अप्रोच होती है और एस क्यू थ्री आर की टेक्निक आप लगा सकते हैं। आज की इस वीडियो की आउटलाइन ये आपके सामने मौजूद है। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं फास्ट रीडिंग से। फास्ट रीडिंग क्यों करते हैं लोग? फास्ट रीडिंग इसलिए करते हैं ताकि बैकग्राउंड या एक ओवरव्यू हासिल कर लें तमाम इन्फॉर्मेशन का जो भी टॉपिक से मुतल्लिक न्यूज़पेपर में, किसी भी बड़ी किताब में मौजूद है, या फिर आप ऐसे पढ़ रहे हैं तो उसके अंदर मौजूद है। इसके अलावा आप स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन भी ढूंढने की कोशिश कर सकते हैं, जैसे कि अखबार के अंदर कोई एक स्पेसिफिक न्यूज़ आई हुई है, आपने वो ढूंढनी है। इसके अलावा अगर आपने किसी अपनी मकसद से रिलेटेड रेलेवेंट मटेरियल ढूंढना है, जैसे कि एडमिशन ओपन होते हैं यूनिवर्सिटीज़ के बी एस के लिए, एम फिल के लिए, तो आप वो ढूंढना चाह रहे हैं तो तमाम इन्फॉर्मेशन आपको पता है कि पाँचवें या चौथे सफ़े पे मौजूद होगी, आप फ़ौरन वहाँ पे चले जाते हैं। इसके अलावा आप जानना चाहते हैं कोई भी और इन्फॉर्मेशन, जैसे कि किसी भी कॉलम निगार का कॉलम आप ढूंढना चाहते हैं, तो आप फास्ट रीडिंग करते हैं। फास्ट रीडिंग करने की दो टेक्निक्स मौजूद हैं, स्किमिंग और स्कैनिंग। सबसे पहले स्कैनिंग की बात कर लेते हैं।
स्कैनिंग स्कैनिंग होता है फ़ौरन से या झट से किसी भी चीज़ को पहचान लेना। स्कैनिंग एक ऐसी टेक्निक है जिसके अंदर आप कोई भी स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन ढूंढना चाहते हैं और उसकी लोकेशन आपके जहन में पहले से मौजूद होती है। जैसे कि आपके जहन में कोई भी एक छोटा सा टॉपिक मौजूद है और आपके पास एक लिंग्विस्टिक्स की बुक मौजूद है, आप जल्दी से लिंग्विस्टिक्स की बुक को खोलेंगे, उसके इंडेक्स में जाएंगे या content of table of content पे जाएंगे, वहाँ पे अपने टॉपिक का नाम देखेंगे और देखेंगे सफ़ा नंबर चालीस पे वो मौजूद है। जल्दी से सफ़ा नंबर चालीस खोलेंगे, उसमें आप चैप्टर की हेडिंग पढ़ेंगे, हाँ जी ये वही हेडिंग है, और उसमें जब जो आप सब टाइप या सब हेडिंग आप ढूंढ रहे थे, एग्जाम्पल आप ढूंढ रहे थे, आप जल्दी से पैराग्राफ के अंदर नीचे या ऊपर देखेंगे एग्जाम्पल कहाँ लिखी हुई है, आप वहाँ पर जाके उसको ढूंढ लेंगे। तो ये होता है स्कैन करना। स्कैन का मतलब होता है कोई स्पेसिफिक चीज़ ढूंढना। जैसे कि अगर मैं आपसे कहूँ कि आप मुझे बताएं कि एक दो हज़ार उन्नीस जनवरी पाँच क्या डे बन रहा था, तो आप फ़ौरन से अभी अपने मोबाइल में कैलेंडर खोलेंगे, उसमें आप देखेंगे कि कौन सा ईयर मैंने बताया है, कौन सा मंथ बताया है, कौन सी डेट बताई है, उसके अकॉर्डिंग आप मुझे डे बता देंगे। ये स्कैनिंग होता है। स्किमिंग थोड़ा सा डिफरेंट होता है। स्किमिंग के अंदर आप बहुत अननेसेसरी चीज़ों को काटते चले जाते हैं और नेसेसरी चीज़ों को जोड़ते चले जाते हैं। जैसे कि आप कोई भी मटेरियल पढ़ने खड़े होते हैं तो उसमें राइटर का नेम, टाइटल और फर्स्ट टू पैराग्राफ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। उसके बाद आप बीच वाले जो पैराग्राफ्स हैं या एग्जांपल हैं उनको जोड़ते जाते हैं और आखिर वाला पैराग्राफ इंपॉर्टेंट होता है उस, या फिर जो समरी होती है वो इंपॉर्टेंट होती है। अक्सर आपको नॉवल या ड्रामा के पेपर में जब नॉवल और ड्रामा दिया जाता है तो आप उसके अंदर क्या करते हैं, आप समरी पढ़ते हैं, थीम्स पढ़ते हैं, कैरेक्टर पढ़ते हैं, उसकी डेट ऑफ पब्लिकेशन, सेटिंग वगैरह मेजर चीज़ें देखते हैं और पूरा नॉवल टेक्स्ट बाय टेक्स्ट नहीं पढ़ते। ये क्या है? ये स्किमिंग है। इसके अलावा स्किमिंग क्या होती है? स्किमिंग ये होती है कि अगर आपको कोई लार्ज मटेरियल पढ़ने के लिए दे दिया है, जैसे कि आपको पूरा नॉवल या एक बहुत बड़ी बुक दे दी है, आप उसके अंदर क्या करेंगे कि ऑथर को पढ़ेंगे, ऑथर के बारे में, ऑथर का इंट्रोडक्शन, उसका प्रीफेस, उसका प्रोलॉग पढ़ेंगे। उसके अलावा आप उस बुक की समरी पढ़ सकते हैं, उस बुक के मोटे मेन हेडिंग्स पढ़ सकते हैं, आर्ग्यूमेंट्स देख सकते हैं, उसकी थीम देखेंगे, उसका मेन आइडिया देखेंगे, सेंट्रल आइडिया देखेंगे, फर्स्ट पैराग्राफ्स देखेंगे, लास्ट पैराग्राफ्स देखेंगे और जो भी उसने मोटी मोटी टर्म्स हाईलाइट करके बोल्ड करके इस्तेमाल की हैं, की वर्ड फ्रेजेस, वो देखेंगे। अब स्लो रीडिंग की तरफ आते हैं। स्लो रीडिंग एक ऐसी टेक्निक है, एक ऐसा style है जिसको अडॉप्ट इसलिए किया जाता है क्योंकि रीडर जो है वो ज़्यादातर अपनी अंडरस्टैंडिंग अप्लाई करना चाह रहा होता है या ऑथर को थॉरली समझने की कोशिश करता है। स्लो रीडिंग का मुराद और मकसद सिर्फ ये होता है कि एनालाइज किया जाए, अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड किया जाए, इवेल्युएट किया जाए या इस पर क्रिटिकल एनालिसिस किया जाए। इसके अंदर क्या किया जाता है कि इन्फॉर्मेशन आप अपने जहन में मेमोराइज़ करने की कोशिश करते हैं। आप जब उसको पढ़ते हैं तो आप कोशिश करते हैं कि तमाम इंस्ट्रक्शन को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करें और कोशिश करते हैं कि जो भी पढ़ाया जा रहा है वो तमाम की तमाम चीज़ें या जो भी आप पढ़ रहे हैं वो आपके जहन में आहिस्ता आहिस्ता डालेंगे तो वो डलती चली जाएंगी।
आप इससे अपनी स्कूल की स्टडीज़ को याद कर सकते हैं। जब आप स्कूल में पढ़ते हैं तो आपको जो बुक पढ़ाई जाती है वो स्लो बाय स्लो स्लो पढ़ाई जाती है। पहले एक चैप्टर पढ़ाते हैं, उसके अंदर पहला पेज पढ़ाते हैं, फिर दूसरा पढ़ाते हैं, तो ये स्लो रीडिंग होती है। मकसद क्या है? आपको मेमोराइज़ कराना। स्लो रीडिंग के अंदर भी दो तरह की अप्रोचेज़ होती हैं। एक एनालिटिक अप्रोच होती है। एनालिटिक अप्रोच यही होती है कि सिलेबस जो स्टूडेंट पढ़ता है तो वो एनालिटिक अप्रोच से पढ़ता है। क्यों? क्योंकि वो अंडरस्टैंड करना चाहता है जितनी भी टर्म्स यूज़ की हैं, टर्मिनोलॉजीज़, जितनी भी इंस्ट्रक्शन दी हैं उन्हें समझना चाहता है और याद करना चाहता है, अपने दिमाग में बुक को मेमोराइज़ करना चाहता है ताकि वो सवालों के जवाब दे सके। लेकिन क्रिटिकल अप्रोच डिफरेंट होती है। क्रिटिकल अप्रोच ये होती है कि जब आप कोई भी मटेरियल रीड कर रहे होते हैं तो आप समझना चाहते हैं कि ऑथर आपको क्या कन्वे करना चाहता है, इस टाइम पीरियड के अंदर ऑथर की सोच कैसी है, उस ज़माने में जब ऑथर लिख रहा था तो उसका बैकग्राउंड क्या था, उसकी सोच क्या थी, और इस वक्त आप जब उसको पढ़ रहे हैं तो आप उसको किस तरीके से आइडेंटिफाई कर सकते हैं, उसको किस तरीके से इंटरप्रेट कर सकते हैं। स्लो रीडिंग के अंदर जो टेक्निक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो है S Q three R technique. S से मुराद सर्वे होता है, क्यू से मुराद क्वेश्चन होता है, ट्रिपल आर से मुराद है रीड, रिसाइट एंड रिव्यू। ये टेक्निक है जो कि आजकल का स्टूडेंट फॉलो करता है। एस क्यू थ्री आर जो टेक्निक है ये इतनी इंपॉर्टेंट टेक्निक है कि हर स्टूडेंट को आनी चाहिए, और ये इतनी अच्छी टेक्निक है कि लिटरेचर का स्टूडेंट अगर इसको फॉलो करे तो ये मुमकिन ही नहीं है कि वो नाइन्टी परसेंट मार्क्स ना ले सके। सबसे पहला पॉइंट होता है सर्वे करना। सर्वे का मतलब ये है कि जो आपको मटेरियल मिला है उसका ओवरव्यू लें, उसमें जितनी भी इंफॉर्मेशन है उसका एक मैप बना लें अपने जहन के अंदर और उस मैप के अकॉर्डिंग उस इंफॉर्मेशन को याद करें। फॉर एग्जांपल आपको कोई भी टेक्स्ट दिया गया है, आप उसका प्रीफेस पढ़ें। प्रीफेस से मुराद है इंट्रोडक्शन। टाइटल पढ़ें, टाइटल क्या लिखा हुआ है, हेडिंग, सब हेडिंग को दिमाग में जहनशीन करने की कोशिश करें और उनको ऑर्डर वाइज ऑर्गेनाइज करने की कोशिश करें। इसके बाद को अगर कोई कैप्शंस दी हुई हैं, चार्ट है, ग्राफ है, इंट्रोडक्शन है, इन कंक्लूडिंग पैराग्राफ्स हैं, उनको लाजमी पढ़ें और इस बुक की चैप्टर की समरी लाजमी पढ़ें। इसके अंदर आप फास्ट रीडिंग की टेक्निक्स जैसे कि स्कैनिंग और स्किमिंग भी अप्लाई कर सकते हैं। अभी मैंने आपको बताया कि स्किम और स्कैन होता क्या है। उसके अलावा है question, Q for question. Question का मतलब यही है कि जो भी आपने मटेरियल रीड किया है उसके जितने भी अप्रोप्रिएट क्वेश्चंस बनते हैं वो आप लिख लें साइड पे, उनसे उन्हीं के अकॉर्डिंग रीडिंग करें और उन पर फोकस करें। क्वेश्चन पूछने से ये होता है कि आपके जहन जो है वो एक प्रोसेस के थ्रू प्रोसेस अपने अंदर डेवलप कर लेता है और वो है रिमेम्बरेंस का। जैसे ही आपको कोई भी मटेरियल मिलता है आप उसके टाइटल को, सब हेडिंग को, हेडिंग्स को क्वेश्चन बना लें कि किसने कहा, कैसे कहा, कब कहा, क्यों कहा, वजह क्या थी। ये सारे सवालात जो हैं आप सारे अपने जहन में लिख लें और उनके जवाबों के निशान भी साथ लगा लें। जब आप बाद में दोबारा चैप्टर पढ़ने की कोशिश करें, बुक पढ़ने की कोशिश करें, तो उन्हीं हेडिंग्स को उन्हीं क्वेश्चन से रिलेट करके पढ़ें। अपने आप से सवाल करें कि आपने यहाँ पे पहले क्या किया था और अब आप दोबारा इसमें और इन्फॉर्मेशन क्या ऐड कर सकते हैं। इससे आपकी जो मेमोरी है वो बहुत ज़्यादा शार्प हो जाएगी। ट्रिपल आर जो हैं इनके अंदर जो पहला पॉइंट है वो रीड का है। रीड से मुराद ये है कि जब आप क्यू एस क्यू और की टेक्निक अप्लाई कर लें तो आप रीड करें। क्या रीड करेंगे? जो टेक्स्ट आपको प्रोवाइड किया है। अब उसके अंदर आप जब उसको रीड कर रहे हैं तो आपने क्वेश्चन ऑलरेडी लिख लिए हैं, वो क्वेश्चन अपने आप से पूछना शुरू करें और उनके आंसर अपने आप को ही बताना शुरू करें। बार बार रुकें, बार बार सवाल पूछें, बार बार उसके जवाब दें, स्लोली पैसेज को लेके चलें, स्लोली टेक्स्ट को पढ़ते चले जाएं। इससे आपकी मेमोरी फास्ट हो जाएगी। सवाल पूछने से ये होता है कि आप अपने आप को ऑथर के आइडिया से लिंक कर रहे होते हैं और एग्जाम में कोई भी एक्सपेक्टेड क्वेश्चन आएगा तो आप उसे सॉल्व कर सकते हैं। जितने भी बोल्ड लेटर होते हैं, जो चीज़ें ऑथर ने हाईलाइट की हुई होती हैं, उन पे आप ज़्यादा फोकस डालते हैं। डिटेल आपको पता लगने लगती है, आप मेन आइडिया निकालने लगते हैं। ये रीडिंग का प्रोसेस है। उसके बाद है रिसाइट। रिसाइट का मतलब है ऊंचा पढ़ना, वैसे इसको कहते हैं रिकॉल करना। यानी कि जब आप कोई भी पैसेज, कोई भी एसे का एक पैसेज, एक पैराग्राफ पढ़ लेते हैं तो थोड़ी देर रुक जाएं, पूछें अपने आप से कि मैंने इसमें क्या पढ़ा था, इसमें क्या क्या इंपॉर्टेंट बातें थीं, और उन इंपॉर्टेंट बातों को दोहराते जाएं। जैसे पांच पैराग्राफ पढ़ लिए हैं तो फिर सोचें कि पहले पैराग्राफ में क्या बात थी, दूसरे में क्या बात थी। इस तरह जब आप अपनी मेमोरी को छेड़ते चले जाते हैं तो आप क्या करते चले जाते हैं, अपने आप को फास्ट करते चले जाते हैं। और जब आप रिसाइट करते हैं, रिकॉल करते हैं, तो नई चीज़ें आपके जहन के अंदर आती हैं, आप उसको लिखते जाएं, उसको हाईलाइट करते जाएं। और अगर आप कोई चीज़ भूल जाते हैं तो उसको दोबारा रीराइट करें, अपनी सेंसेस के अंदर लेके आएँ, कोशिश करें कि उसे बोलें भी, सुनें भी, और उसको जहन में पिक्चराइज़ करने की भी कोशिश करें। अपने जहन में समरी बना लें मैप के अकॉर्डिंग और देखें कि आप कितने हद तक इन्फॉर्मेशन हासिल कर सके हैं। उसके बाद है रिव्यू करना। रिव्यू का मतलब होता है कि जब आप अपनी स्टडी कंप्लीट कर चुके हों तो एक दफ़ा दोबारा उसको लाजमी पढ़ें, हतमी यानी कि आखिरी दफ़ा उसको पढ़ने के लिए। उसके अंदर आप देखें कि तमाम इन्फॉर्मेशन आपने इकट्ठी कर ली है, जितने भी मेन इश्यूज़ थे उन पर आपने बात की है। इसके अलावा आपके जो notes आपने बनाए हैं उनमें तरतीब मौजूद है, जो बुक में तरतीब मौजूद थी, और क्या आप अपने notes पढ़ने के बाद पूरी किताब का जायज़ा ले पा रहे हैं या नहीं ले पा रहे। इसमें आप रिव्यू करें अपने तमाम सवाल, उनके जवाब, मेजर पॉइंट, हाईलाइट, जितनी भी चीज़ें आपने की हैं, जो notes आपने बनाए हैं notes को देखें, फ्लैश कार्ड्स बनाए हैं उसे देखें, मैप बनाया है उसको देखें, और कोई भी जो टर्म है जो अनडिफाइंड रह गई है उसको देखें। ये टेक्निक अगर आप अप्लाई करेंगे तो आपकी रीडिंग जो है वो हंड्रेड परसेंट आप उसको अचीव कर लेंगे। उम्मीद है कि आपको ये टेक्निक समझ आ गई होगी। अगर एग्जाम में इससे रिलेटेड सवाल आ जाए, जो कि अक्सर आ जाता है, तो आपने सेम मटेरियल उसके अंदर लिखना है। अगली वीडियो तक के लिए ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।